नमस्कार, मैं शास्त्री जी महाराज आपके सामने कुछ ऐसे उपाय लेकर आ रहा हूँ क्योंकि लोग प्रायः देखे जाते हैं उनका जो भवन है, भवन काफ़ी बड़ी मात्रा में बनाया जाता है और प्रायः देखा जाता है कि भवनों को परिवर्तन करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि हम जब कोई भवन का निर्माण करते हैं तो बहुत ही परिश्रम और लंबी लागत के बाद तैयार करते हैं। तो भवन में किसी प्रकार का वास्तु दोष आ जाता है। प्रायः का देखा जाता है कि दक्षिण को मुखी जो दरवाजे होते हैं ये हमारे जीवन में शत्रु को बहुत तेज़ी से बढ़ावा देते हैं और साथ ही साथ मानसिक अशांति भी देते हैं। लेकिन दक्षिण के दरवाजे की एक बहुत बड़ी विशेषता कि दक्षिणमुखी दरवाजा उस मकान का होता है, उस मकान में अचानक धन की वृद्धि और यश कीर्ति की वृद्धि भी प्राप्त होती है। दक्षिणमुखी दरवाजे के बहुत लाभ हैं तो नुकसान भी बहुत सारे ऐसे पाए जाते हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि दक्षिणमुखी दरवाजे से जो आपको शत्रु का भय पैदा होता है, जो नुकसान होते हैं, इनके लिए हमें ऐसा क्या करना चाहिए जो कि हमारे जीवन में शत्रुओं का भय खत्म हो जाए और हमारे जीवन में जो अशांति प्रदान हो रही है इस अशांति से हमें मुक्ति प्राप्त हो। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने दक्षिणमुखी दरवाजे को शुभ सूचक बनाने के लिए क्या एक छोटा सा लघु उपाय करें। यदि आप चाहते हैं कि दक्षिणमुखी मकान भी हमें फलीभूत हो, शत्रुओं पर विजय प्राप्त हो और शत्रु हमारे बने ही ना, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो आप अपने दरवाजे में दो मछली चांदी की बनवाइए और दोनों मछलियों को आमने सामने इस तरीके से लगाइए और उनको लगाने से आपके घर के दक्षिणमुखी दोष निवारण होगा। साथ में ही आप एक शीशे का टुकड़ा लगाइए और शीशे का टुकड़ा ऐसा लगाइएगा आप अपने घर में कि सूर्य की रोशनी जब पड़े तो शीशे पे जरूर पड़े, क्योंकि शीशे पे जब रोशनी पड़ती है तो नकारात्मक ऊर्जा उससे टकरा के वापस आ जाती है। आपने प्रायः देखा होगा जब भी हम शीशे में चेहरा देखते हैं तो शीशे में हम दिखाई देते हैं, शीशा हमें दिखाई नहीं देता है। तो शीशा का दर, शीशा इसलिए महत्वपूर्ण होता है दरवाजे में लगाना, क्योंकि शीशे में लगाने से शत्रु की जो बुरी नज़र है या हम पे उसका प्रभाव है उस शीशे में टकरा करके पुनः उसके ऊपर वापस प्रभाव पड़ जाता है। और नकारात्मक कोई किसी प्रकार का आपके ऊपर अगर दुष्प्रभाव डालना चाहता है या तंत्र मंत्र क्रिया जैसी करता है तो वह शीशे से टकरा करके, क्योंकि उस शीशे से उसका चेहरा दिखाई देता है, पुनः उसके ऊपर वापस जाकर के प्रहार करती है। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप अपने घर के मुख्य द्वार पर एक छोटा सा शीशा का टुकड़ा जरूर लगाइए और ऐसी जगह पे लगाइए जहाँ पे सूर्य की किरणें पड़े और सूर्य की किरणें टकरा करके वापस जाएं तो वह जो आकर आपके घर में नकारात्मक प्रभाव प्रवेश कर रहा है, शत्रुओं की प्रबलता बढ़ा रहा है और धन को लेकर दिक्कतें दे रहा है, तो जीवन में इन चीज़ों से आपको मुक्ति प्राप्त हो और आप सुख शांति का जीवन यापन कर सके। क्योंकि बड़े से बड़े मकान को तोड़ना और दोबारा उसको बनाना बहुत ही लागत का काम है। तो यदि हमारे छोटे उपाय से बड़ी से बड़ी बाधा निवारण हो सकती है तो हम क्यों ना ऐसा छोटा उपाय करें। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप सभी लोग जिनके घर में दक्षिणमुखी मकान है, दक्षिणमुखी मकान वाले आज के ही दिन, और हो सके तो जो शीशा होता है या शुक्र का कारक होता है। शुक्रवार के दिन यदि उपाय करते तो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि शुक्र शीशा का कारक होता है। और शुक्रवार के दिन यदि आप अपने घर में शीशा लगाते हैं और शीशा लगाने के बाद में उस शीशे में आपको अपना चेहरा कभी नहीं देखना, इस बात का विशेषता ध्यान रखिएगा। ये आपके लिए बहुत अचूक और महत्वपूर्ण उपाय है। ऐसे हम एपिसोड में प्रायः प्रतिदिन कोई ना कोई छोटे छोटे उपाय देते जाएंगे जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभकारी होंगे। आप सभी को कोटि कोटि नमस्कार।